वेल मैं यही कहना चाहूंगी कि कहीना कहीं हर किसी में बच्चा छिपा हुआ रहता है और खिलोने की खुशी जब कोई देखता है तो कभी अपना बच्पना याद आता है और कभी ऐसा लगता है कि वापस जाके जैसे मैं गाड़ी में बैठ हूँ, डॉल्स के साथ खिलूँ साइकल पर जाओ, मैं सवार हो जाओ, तो बहुत ही अच्छा लगता है क्योंकि मेरे भी बहुत बच्पना है और बच्चों के लिए मैं समझती हूँ कि ये एक दुकान खास दुकान है, यूनीक चीजे हैं जैसे आप ये सब गाड़ियां वग्यरा देख रहे हैं, बहुत ह बहुत ही एक यूनीक स्टोर है, जो उनको बहुत खुशी देगा यहांने को, जब मैं यहां आके पुश हो सकती हूँ तो मुझे मालूँ कि बच्चे आप बहुत ही कुछ होंगे, बहुत बहुत ही ज्यादा की श्रौकिन थी, मैं खास करके डॉल्स की, मेरे पास सौ से ज् कुछ थी, डॉल्स के अलग अलग कप्रे थी, मैं चेंज करा थी, सब कुछ तो बहुत ही मुझे अभी तक टैडी बैस बहुत लगा हुआ है, मेरा घर और ओफिस दोनों टैडी बैस और सबसे भरा हुआ है, मुझे अभी तक टोई बहुत पसल रहे है, वो पिंक साइकल, य काफी सारे चीजें जो मैं खुशी से ले जा सकती हूँ, हाँ मैं बच्पन में बहुत राइडिंग कर थी, अभी जब मैं भारगाव जाती हूँ तो मैं साइकल रेन करके जब ओपन फार्म उतें तो मैं साइकल करती हूँ, मैं कहुंगी कि इनोंने बहुत अलग तरीके से कि खिलोने की दुकान कोई भी खोल सकता है लेकिन एक उनीक कॉंसेप्ट जो एक अट्राक्टिव प्राइस रेंज में हो और ऐसे चीजे रखे जो कहीं और दुनिया बॉम्बेग में नहीं मिले यह सबसे खास चीज है और इतने सारे अभी हमारे क्योहार आ रहे हैं मैं कि अपने बच्चों को देने के लिए सबसे बैस गिफ्ट तो यही पर आके आपको मिलेगा चाहे वो दिवाली हो चाहे वो नवरात्री हो न्यू यर हो क्रिस्मिस हो ईद हो जो भी जोहारे आ रहे हैं बैस गिफ्ट बच्चों के लिए इसी दुकान पे मिलेंगे